सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Pyare Gamer और आज के इस video में आप सभी के स्वागत है। सो गाइस, आज हम करने वाले हैं दो फ़ोन के बीच comparison, Poco F five five G and Infinix G T ten Pro में। सो गाइस, इन फ़ोन को मैंने क्यों सिलेक्ट किया, क्योंकि गाइस poco में last launching Poco F five है and Infinix G T ten Pro जो कि एक गेमर्स के लिए डिज़ाइन किया गया है एंड काफ़ी तगड़ी गेमिंग होती है दोनों ही फ़ोन में। एंड बहुत सारे कमेंट्स आते रहते हैं कि Infinix G T ten Pro के साथ किसी का comparison करो जो कि इसके टक्कर में होगा। सो इन दोनों फ़ोन के बीच हम करेंगे app loading, speed test and यहाँ पर हम करने वाले हैं इसमें boot test and gaming test करके देखेंगे कि दोनों फ़ोन में गेमिंग एक्चुअली में होती कैसी है एंड दोनों फ़ोन में से बेस्ट फ़ोन कौन सा निकल के आता है। सो, सबसे पहले करते हैं बूट टेस्ट, दोनों को एक साथ रिस्टार्ट करते हैं, वन टू एंड थ्री गो। यहाँ पर कौन सा फ़ोन होता है स्टार्ट। गाइस देखो, प्रोसेसर के हिसाब से परफॉर्मेंस भी अच्छी होती है, ठीक है। एंड जो infinix में प्रोसेसर है वो मीडियाटेक डायमेंसिटी एटी फिफ्टी का है एंड poco f5 में न्यू प्रोसेसर लगा हुआ है Qualcomm Snapdragon seven plus gen two का, जो कि काफ़ी फास्ट है एंड इसका अंततः स्कोर ग्यारह लाख से भी ऊपर का आता है। बट यहाँ पर देखते हैं कि होता क्या है। infinix तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जल्दी स्टार्ट कर लेगा और कर लिया। infinix पहले स्टार्ट हुआ है एंड उसके बाद दो से तीन सेकंड के बाद poco f5 भी स्टार्ट हो गया था, मतलब कि यहाँ पर काफ़ी टक्कर का मुकाबला होने वाला है। अब करते हैं इसमें speed test, मतलब कि ऐप लोडिंग करके देखते हैं। बट उससे पहले हम करते हैं ओएस परफॉर्मेंस प्रोसेसर की बात। सबसे पहले यहाँ पर MIUI version देखने के लिए मिल जाएगा poco f5 में फोर्टीन का एंड जो एंड्रॉयड वर्जन है दोनों में सेम है, एंड्रॉयड वर्जन थर्टीन का है। एंड इस फ़ोन की जो रैम है ना वो बारह जी बी रैम है, बारह G B RAM and two hundred fifty six G B internal storage. समझ सकते हो, बारह G B RAM and two hundred fifty six G B internal storage, मतलब कि फ़ोन की परफॉर्मेंस। एंड प्रोसेसर देख सकते हो स्नैपड्रैगन का सेवन प्लस जेन टू है जो कि लेटेस्ट प्रोसेसर है एंड न्यूएस्ट प्रोसेसर है एंड काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। एंड बात करूं इसी के अपोजिट infinix में, सो infinix में एक्सओएस देखने के लिए मिल जाता है V thirteen point one point zero का एंड एंड्रॉयड वर्जन जैसे कि मैंने बताया दोनों में एंड्रॉयड वर्जन सेम है, एंड्रॉयड थर्टीन है। एंड जो प्रोसेसर है मीडियाटेक डायमेंसिटी का है एंड ये जो प्रोसेसर है उतना भी ज़्यादा बेस्ट नहीं है एट्टी फिफ्टी का एंड इसमें एट जी बी रैम है, two hundred fifty six G internal storage and इसकी जो एट जी बी रैम है ना उसको एट जी बी तक और बढ़ा सकते हैं, मतलब कि इसकी जो वर्चुअल जी बी है उसको आठ दूनी सोलह जी बी तक की बना सकते हैं। सॉरी, मैंने बोला कि speed test करना है एंड मैं कहाँ फ़ोन के फीचर्स के बारे में बताने लगा, लेकिन यहाँ पर सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम फ्री फायर से। बूट टेस्ट से तो हमने कर लिए, अब यहाँ पर speed test करना ज़रूरी कि कौन फास्ट है। पहला नंबर में फर्स्ट आया poco f5। चलो इसके बाद हम करते हैं B G M I.
सो, मैंने ज़्यादा ऐप को सेलेक्ट करके नहीं रखा है, यहाँ पर दो तीन ऐप में ही पता चल जाएगा कौन कितना फास्ट है। एंड जब फ़ोन का हम परफॉर्मेंस चेक करते हैं ना, ग्राफिक्स चेक करते हैं, उसमें पता चल जाता है फ़ोन का परफॉर्मेंस कैसा है एंड प्रोसेसर के हिसाब से फ़ोन कितना अच्छा वर्क करेगा एंड चलेगा। सो यहाँ पर पबजी लोड हो रहा है दोनों में, अब दोनों कितनी जल्दी करते हैं वो नहीं पता। यहाँ पर poco f5 में पहले हुआ, उसके बाद यहाँ पर जी टी टेन प्रो में हुआ। यहाँ पर देख सकते हो दो बार जीत चुका है एफ फाइव। इसके बाद ये पर यूट्यूब करते हैं वन टू थ्री। इन दोनों ही फ़ोन में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, मतलब कि डिस्प्ले में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। एंड फ़ोन की स्पीड एंड ऐप लोडिंग और टेस्ट करने के लिए हमने काफ़ी सारे इन्हीं के जो ऐप रहते हैं उनको टेस्ट किए। आप देख सकते हो, खुद ही देखो एंड खुद ही डिसाइड करो कि यहाँ पर फ़ोन फास्ट कौन सा है। एंड मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट आप करना कि फास्ट आपको कौन सा फ़ोन लगा है, ठीक है। सो भूलना नहीं, याद से कमेंट कर देना। बात करें इन दोनों फ़ोन के कैमरा की, क्योंकि कैमरा में भी तो अच्छा होना चाहिए ना थोड़ा बहुत। poco f5 में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का, एट मेगा पिक्सल का एंड टू मेगा पिक्सल का। एंड उसके बाद Infinix GT 10 Pro में आपको देखने के लिए मिल जाएगा हंड्रेड एट मेगा पिक्सल का एक मेन कैमरा, टू मेगा पिक्सल का मैक्रो एंड टू मेगा पिक्सल का डेप्थ सेंसर।
वन
एंड दोनों फ़ोन में सेल्फी के साइड में infinix की बात करूँ तो थर्टी टू मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा एंड एफ फाइव की बात करूँ सो उसमें देखने के लिए मिल जाएगा सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा। वीडियो रेजोल्यूशन को देखें तो दोनों में ही फोर के में थर्टी एफ एस तक की सपोर्ट है and sixty F S ten eighty P में एंड सेवन ट्वेंटी पी में, ठीक है, दोनों में ही है। एंड दोनों में ही जो कैमरा की क्वालिटी है काफ़ी हद तक अच्छी है। नॉर्मल फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ आ जाती है, लेकिन इन दोनों फ़ोन में जो बढ़िया कैमरा लगता है मुझे यहाँ पर poco f5 का लगता है। एंड सेल्फी के साइड में वीडियो रेजोल्यूशन जो है यहाँ पर मुझे यकीन तो नहीं हो रहा है, लेकिन बताना पड़ रहा है आपको टू के में थर्टी एफ एस infinix में एंड टेन एट्टी पी में है यहाँ पर सिक्सटी एफ एस तक दोनों में, ठीक है, टेन एट्टी पी में दोनों में and thirty F P S extra support है टू के में infinix में। अब बात करें इन दोनों फ़ोन के डिस्प्ले की, क्योंकि गेमर्स को डिस्प्ले से भी बहुत प्यार रहता है, क्योंकि डिस्प्ले से ही तो ग्राफिक्स इन्हेंस रहती है ना। सो यहाँ पर दोनों में ही बता दूँ, फोर के में सिक्सटी एफ पी एस में एच डी आर सपोर्ट है। यहाँ पर यूट्यूब में कोई वीडियो देखोगे उसमें, सो ये अच्छा है, फोर के में सिक्सटी एफ पी एस मज़ा ले सकते हो भाई बिग स्क्रीन का। एंड दोनों में जो स्क्रीन लगी हुई है काफ़ी बड़ी है। पीक ब्राइटनेस जो है यहाँ पर poco f5 में वन थाउजेंड की है एंड जो Infinix GT 10 Pro है उसमें नाइन हंड्रेड की आपको पीक ब्राइटनेस देखने के लिए मिल जाएगा। इन दोनों फ़ोन की डिस्प्ले साइज़ एक सी है, six point six seven inches की full H D plus AMOLED display. लेकिन जो poco f5 में है ना, यहाँ पर आपको सिक्सटी एट बिलियन कलर्स देखने के लिए मिल जाएगा, डॉल्बी विजन देखने के लिए मिल जाएगा, H D R ten plus का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। एंड यहाँ पर Infinix GT 10 Pro में देखने के लिए मिल जाएगा आपको एमोलेड डिस्प्ले।
One billion colour, one twenty hertz का रिफ्रेश रेट एंड इसमें डॉल्बी विजन भी नहीं है। भले से दोनों फ़ोन की स्क्रीन सेम है, लेकिन बेजल्स काफ़ी कम है poco f5 में एंड चारों तरफ एक सा बेजल्स है, ठीक है। एंड जो infinix gt 10 pro है उसमें नीचे एंड ऊपर में जो चिन्ह है काफ़ी बड़े हैं एंड राइट साइड के बेजल भी poco f5 से थोड़े से बड़े हैं, जो कि देखने में लगता है। एंड gt 10 pro से poco f5 काफ़ी स्लिम है, काफ़ी पतला है। दोनों ही फ़ोन में स्टूडियो स्पीकर है, ऊपर के साइड में एंड नीचे के साइड में। दोनों ही फ़ोन का जो स्टूडियो स्पीकर है, लेकिन मुझे बेस्ट लगा है gt 10 pro का एंड काफ़ी लाउड साउंड भी कर रहा है वो। मैंने तो अपना एक्सपीरियंस बता दिया, लेकिन आप भी अपना एक्सपीरियंस बता सकते हो। साउंड सुनो उसको बार बार और बताओ कि दोनों फ़ोन में बेस्ट एंड काफ़ी लाउड साउंड किसका है।
अब करेंगे इसमें फाइनल गेमिंग टेस्ट एंड सबसे पहले सेंसिटिविटी देखते हैं फ्री फायर में, फिर पबजी भी ट्राई करेंगे, एक दो गेम और ट्राई करेंगे, ठीक है। सेंसिटिविटी का क्या है कि यार जो फ्री फायर के प्लेयर हैं जिनको वन टाइम हेडशॉट मारने में प्रॉब्लम जाती है एंड ड्रैग हेडशॉट मारने में प्रॉब्लम जाती है, सेंसिटिविटी के कारण काफ़ी हद तक यहाँ पर ईजी हो जाता है। यदि डी पी I ज़्यादा रहती तो ईजी हो जाता है गेम प्ले, ठीक है। सेंसिटिविटी चेक करते हैं किसका ज़्यादा है किसका कम। ओके, अ, अभी तो सिमिलर है, थोड़ा सा ज़्यादा मुझे यहाँ पर infinix का लग तो रहा है मुझे थोड़ा बहुत, यहाँ पर देख सकते हो आप। फिर से करके देखेंगे हम। चलो यहाँ पर है बीचों बीच में। ओके, मैंने 3-4 बार ट्राई किया सेंसिटिविटी चेक करने के लिए एंड दोनों में सिमिलर सेंसिटिविटी थी। मेरी जो उंगलियां हैं ना infinix में थोड़ी आगे एंड poco में थोड़ा सा पीछे आ जा रहा था, जिसके कारण मुझे ऐसा लग रहा था कि infinix में थोड़ी सी ज़्यादा सेंसिटिविटी है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है, दोनों में सेंसिटिविटी सेम है। एंड यहाँ पर फिर मैंने दोनों में हीटिंग भी टेस्ट की कि यहाँ पर हीटिंग तो नहीं हो रहा है, एंड दोनों को मैंने टेस्ट किया। सो यहाँ पर दोनों में एक सी हीटिंग, मतलब दोनों फ़ोन को मैं काफ़ी देर से यूज़ कर रहा हूँ एक साथ। सो यहाँ पर दोनों में एक सा हीट यहाँ पर मुझे देखने के लिए मिल रहा है। फिर मैंने थोड़ा सा सेंसिटिविटी और चेक करने के लिए ड्रैग हेडशॉट वाला यहाँ पर थोड़ा सिस्टम किया, मतलब कुछ इस प्रकार का जो कि मैं अभी करते आ रहा हूँ। सो इसमें ना अच्छा खासा यहाँ पर रिस्पॉन्स देखने के लिए मिल जाता है कि सेंसिटिविटी किसमें ज़्यादा है किसमें कम है। सो मुझे तो दोनों में ही सेंसिटिविटी एक सा लगा, आपको क्या लग रहा है? आपके ओपिनियंस ज़रूर शेयर करना। देखो यार, फ़ोन में कितना अच्छा हेडशॉट लगे उससे मतलब तो नहीं होता, लेकिन फ़ोन लैग नहीं करना चाहिए या एफ पी एस ड्रॉप नहीं होना चाहिए या फ़ोन ऐसा नहीं होना चाहिए कि लगे ना कि भाई हम खेल रहे हैं या नहीं खेल रहे हैं, ठीक है।
सो, मैंने poco f5 में खेला, काफ़ी ज़्यादा हद तक अच्छा एक्सपीरियंस था मेरा एंड infinix gt 10 में भी अच्छा एक्सपीरियंस था। लेकिन यहाँ पर जो बेस्ट गेमिंग मैं बोल सकता हूँ जिसमें होती है वो poco f5 है, Poco F5 5G। Infinix से थोड़ी बेटर गेमिंग होती है क्योंकि यार फ़ोन वो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि थोड़ा महंगा भी है एंड फ़ोन में जो प्रोसेसर है वो भी हद तक अच्छा है एंड जो परफॉर्मेंस है वो भी हद तक अच्छा है, ठीक है। एंड काफ़ी ज़्यादा हाई ग्राफिक्स में गेमिंग कर सकते हैं, लेकिन infinix gt 10 में नहीं कर सकते। बात करें पबजी की ग्राफिक्स की, सो स्मूथ में 90 एफ पी एस दोनों में सपोर्ट है, ठीक है। स्मूथ में 90 एफ पी एस दोनों में सपोर्ट है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो infinix है एच डी आर में अल्ट्रा है, सिर्फ infinix में एच डी आर में अल्ट्रा, अल्ट्रा एच डी आर भी नहीं है, एच डी आर में अल्ट्रा। लेकिन यहाँ पर जो poco, poco है उसमें अल्ट्रा एच डी आर में स्ट्रीम तक की सपोर्ट है एंड, uh, थोड़ी हाई लेवल की गेमिंग एंड ग्राफिक्स है, ठीक है। सो इतनी ग्राफिक्स में अच्छा खासा गेमिंग हो जाता है। poco f5 की बात कर रहा हूँ, थो-, थोड़ी सी यहाँ पर कम ग्राफिक्स देखने के लिए मिलती है infinix gt 10 pro में, लेकिन 90 एफ पी एस का दोनों में सपोर्ट मिलता है। सो देखते हैं कि दोनों में कितना स्मूथ गेम प्ले होता है।
सो, सबसे पहले मैंने पबजी खेला
infinix gt 10 pro में। सो कुछ इस प्रकार की गेमिंग हो रही थी। यहाँ पर जो फ्रेम ड्रॉप है वो हल्के फुल्के दिख रहे थे एंड उतना अच्छा खासा एफ पी एस नहीं मिल रहा था इस, अ, ग्राफिक्स में, क्योंकि यहाँ पर एच डी आर में जो अल्ट्रा है उतना भी अच्छा ग्राफिक्स नहीं है। सो यहाँ पर अब देखो poco f5 में एंड infinix gt 10 pro में कितना ज़्यादा फ़र्क है ग्राफिक्स में, ठीक है, क्योंकि उसमें है ultra H D R stream and इसमें है H D R ultra. So graphics में एफ पी एस भी बहुत ही अच्छा यहाँ पर मिलता है एंड जो सेंसिटिविटी है वो भी अच्छा मिलता है एंड जो स्टेबिलिटी है वो भी। फिर मैंने गेमिंग किया poco f5 5G में। यहाँ पर परफेक्ट गेमिंग तो नहीं बोल सकते कि इतना अच्छा एक्सपीरियंस आ रहा है कि क्या ही बोलें, लेकिन यहाँ पर जो एफ पी एस काफ़ी बेटर मिल रहे हैं infinix से एंड जो फ्रेम रेट है वो भी हद तक अच्छा यहाँ पर मिल रहा है, रिफ्रेश रेट वो भी हद तक अच्छा मिल रहा है, ठीक है। एंड फ़ोन लैग नहीं कर रहा है एंड जो फ़ोन का स्टेबलाइजेशन है एंड जो हेडशॉट मैं मार रहा हूँ या जितना भी बॉडी शॉट मार रहा हूँ अच्छे से कंट्रोल हो रहा है एंड सेंसिटिविटी कंट्रोल के हिसाब से कंट्रोल हो रही है, ठीक है। मतलब कि जैसा चलना चाहिए वैसा ही हो रहा है। थोड़ा सा मुझे कम लगा है परफॉर्मेंस, ठीक है, infinix gt 10 pro का poco के मुकाबले। सो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना एंड यदि आपको video पसंद आती तो यार प्लीज़ video को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाला बेल आइकन पर सेट कर डालना। बहुत मेहनत लगती है video बनाने में, तो यार कर देना लाइक से सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट video में इंटरेस्टिंग video में। Bye bye.